हेलो फ्रेंड, आज मैं मटर पनीर का सब्ज़ी बनाने जा रही हूँ। ये बनाने में बिल्कुल आसान है। ये hotel jaisa बनेगा, इस तरह से बनाएँ जैसे मैं बनाई हूँ। मैंने इसके लिए आधा के जी पनीर ली, इसे काट ले। 300 ग्राम मटर है ये, इसे अच्छी तरह से साफ़ कर ले। ये प्याज का पेस्ट है, मैंने छः प्याज का पेस्ट बनाई हूँ। ये हरा मिर्च लहसुन का पेस्ट है। अब मैं एक कढ़ाई में सरसों का तेल गरम की हूँ। इसमें लौंग, तेज़पत्ता, जीरा, छोटी इलायची, दालचीनी, ये सब डालकर इसे पका ले थोड़ा। अब इसमें मैं प्याज का पेस्ट डाल रही हूँ। अब इसके बाद लहसुन हरी मिर्च का पेस्ट डालें। इसे अच्छी तरह से भुनना है, सोना सोना। ये देखिए भून चुका है। अब मैं कुछ मसाला डालूंगी। हल्दी, धनिया पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर डाली थी, एक चम्मच कश्मीरी मिर्च डाली हूँ। अब इन सभी को अच्छी तरह से भूनें। थोड़ा पानी डालकर मैं भूनूंगी क्योंकि मसाला जले नहीं। ये देखिए भून चुका है। अब मैं मटर डाल रही हूँ इसमें। मटर को डालकर दो तीन मिनट भूनूंगी। अब ये मटर भून चुका है। अब मैं इसमें मलाई डालूंगी फ्रेश। ये देखिए घर का है मलाई। अब इसे डालकर दो मिनट फिर भूनूंगी।
ये भून चुका, अब मैं पनीर डाल रही हूँ। मैं इस तरह से काटी थी पनीर को। अब इसे चार मिनट और भुने अच्छी तरह से। ये देखिए भून चुका है। अब मैं इसमें पानी डालूँगी। मैं इसमें तीन गिलास पानी डाली हूँ मीडियम गिलास से। आप पानी ज़्यादा कम कर सकते हैं अपने हिसाब से। अब इसमें मैं अब इसमें नमक डालूँगी स्वाद के अनुसार। अब कसूरी मेथी डालें थोड़ा मसाल कर। अब मैं इसमें गरम मसाला डालूँगी। ये देखिए। अब इसे अच्छी तरह से मिलाकर मैं ढक दूँगी। सात से आठ मिनट तक इसे पकाऊँगी। ये देखिए, बन चला। रस इसका गाढ़ा हो गया है। ठंडा होने के बाद और गाढ़ा हो जाएगा। अब मैं इसे दूसरे बर्तन में निकाल लूँगी। ये देखिए कितना गाढ़ा हो गया है। अब मैं थोड़ा हरा धनिया से गार्निश कर रही हूँ। सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। Thank you.